और वहीं आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर कन्नौज जिले के तीरवा कट के पास रविवार को देर रात करीब दो बजे यात्रियों से भरी एक बस पलट गई। चालक का कहना है कि वाहन को बचाने में यह हादसा हुआ। बस पलटने से यात्रियों में चीख पुकार मच गई और हादसे के वक्त ज्यादातर यात्री सो रहे थे। बता दें कि बस चालक ने बताया है कि बस में करीब पांच पचास सवारियां थीं और वो लोग बंगाल से दिल्ली जा रहे थे। कुल 28 लोगों को घायल हालत में जिला अस्पताल में लाया गया, जबकि गंभीर हालत देखते हुए छह लोगों को कानपुर के हैलेट अस्पताल के लिए रेफर कर दिया गया है। बताते चलें कि हादसे के दौरान बस का पिछला हिस्सा ऊपर हो गया था, जिससे कुछ देर बाद एक कार देख ना पाने की वजह से उसमें घुस गई। कार के आगे बैठे किसी एक शख्स की मौत हो गई है, जबकि अन्य तीन लोग घायल हो गए हैं, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। तस्वीरों में आप देख सकते हैं, ये काफी भीषण सड़क हादसा रहा, जहां पर एक बस से कार टकराई है, जिसकी वजह से कार सवार एक शख्स की मौत हो गई, जबकि तीन लोग घायल हो गए हैं। तो वहीं आपको बता दें, बस में भी बैठे कई यात्रियों को काफी चोट आई है और उन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है, जबकि कुछ यात्री गंभीर हालत होने के कारण उन्हें कानपुर के हैलेट अस्पताल में रेफर कर दिया गया है। बता दें, देर रात यात्रियों से भरी ये बस पलट गई थी, जिसकी वजह से बस में करीब 50 लोग जो सवार थे, उनमें से अधिकतर लोगों को काफी चोट आई है। तो वहीं कई लोगों की हालत काफी नाजुक बनी हुई है और इसी के साथ ही जिस कार से बस की ये टक्कर हुई थी, उस कार में भी एक व्यक्ति की मौत हो गई है, जबकि तीन लोग घायल हो गए जिन्हें अस्पताल में भर्ती करा दिया गया है। और वहीं बात करें कोविड की, तो कोविड 19 वैक्सीन की आपूर्ति के लिए वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों और राज्यों और निजी संस्थाओं के साथ जुड़ने के बजाय ये कंपनियां केंद्र के साथ सीधे तौर पर सौदा करना पसंद कर रही हैं। इस समय दुनिया भर के लोगों की उम्मीद वैक्सीन पर ही टिकी हुई है और ऐसे में भारत में भी वैक्सीन की कमी महसूस की जाने लगी है। कोविड 19 से निपटने के लिए एक मैसेंजर आरएनए वैक्सीन विकसित कराने वाली बायोटेक्नोलॉजी कंपनी मॉडर्ना ने पंजाब सरकार के राज्य को वैक्सीन की सीधी आपूर्ति के अनुरोध को खारिज कर दिया है। अमेरिका फर्म ने कहा कि उसकी नीति है और उसकी नीति के अनुसार कंपनी केवल केंद्र सरकारों के साथ ही काम करती है। कंपनी ने यह भी कहा कि हमारी डील केंद्र सरकार से होगी, इसलिए हम आपको वैक्सीन नहीं दे सकते। इससे पहले पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह की ओर से मॉडर्ना समेत कई वैक्सीन बनाने वाली कंपनियों से संपर्क करने के निर्देश दिए गए थे। अधिकारियों ने इन कंपनियों से संपर्क किया था, लेकिन उन्हें निराशा ही हाथ लगी। एक वरिष्ठ अधिकारी ने जानकारी देते हुए बताया कि वैक्सीन बनाने वाली कंपनी मॉडर्ना ने पंजाब सरकार को वैक्सीन भेजने से इनकार कर दिया है।